क्या लगता है आपको कि यदि हम अभी से, आपकी बात करो, अभी से नवंबर का महीना, ठीक है, अभी से हम तैयारी करें और मई में मान लो एग्जाम होता है, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, पांच महीना मान लो, पांच महीने में हमको अब फिर से अपने आप को गेयर अप करना पड़ेगा तरीके से, क्योंकि हम अभी तक तो रिजल्ट का वेट कर रहे थे, तीन सौ नंबर जुड़ रहे थे लेकिन तब भी हम रिजल्ट का वेट कर रहे थे, पांच सौ जुड़ रहे तब भी रिजल्ट का वेट कर रहे थे, एक उम्मीद थी कि कहीं चमत्कार हो जाए, कुछ चमत्कार हुआ पर उल्टा हुआ। अब क्या करें? तो मैं कह रहा हूं बेटा कि ये जो दिन है ना, बिल्कुल बर्बाद मत करना इनको, ठीक है? तुमको जो तुम्हारे लिए बेहतर है, कोई एक फॉर्मूला किसी की सफलता का होता नहीं है, ठीक है? फॉर्मूला वही होता है जो तुम्हारे लिए काम कर जाए। तुम रात को उठ के पढ़ते हो, देर तक पढ़ते हो, तुम स्लो पढ़ते हो, तेज पढ़ते हो, उससे मैंने इस बार अपने पंद्रह बीस बच्चों के जो अच्छे परफॉर्मेंस थे उनके इसको उनको मैंने रोते हुए सुना, उनसे मैंने बात किया, रोते रहे फोन पे वो कि सर सब बन रहा था पर एग्जाम में जाके हाथ पैर फूल गए, घबराहट हो गई अजीब सी, घबराहट में पसीना आया, ऐसा लगा कि नहीं बन पाएगा, क्या होगा हमारा, तो मतलब उसके चलते मैं पच्चीस नंबर का छूट गया, चालीस नंबर का छूट गया, बीस क्वेश्चन छूट गए, दस क्वेश्चन की गोली नहीं लगाए मैंने। Nobody believes in in all this things, कोई यकीन नहीं करता, पर चूंकि आप मेरे बच्चे में आपका परफॉर्मेंस देख रहा था इसलिए मैं यकीन भी कर लूंगा, लेकिन सच्चाई तो यह है ना कि हमको मानसिक तौर पे भी तैयार करना पड़ेगा। ये लड़ाई केवल पढ़ने की नहीं है, ये मानसिक साइकोलॉजी की लड़ाई भी हो गई है अभी। जब भी पढ़ने बैठेंगे तो मन में एक विचार यह आएगा कि नहीं होगा सिलेक्शन, भाई सिलेक्शन कैसे होगा भला, कैसे सिलेक्शन होगा, इतना ऊपर कटा जाता है, मेरे से नहीं होगा, मैंने जिंदगी में अभी तक तो कोई कोई ऐसा काम किया नहीं मैंने कि पिताजी कभी तारीफ करते आए हो कि पप्पू अच्छा काम किया तुमने, अब कैसे हो जाएगा। तो ये सब विचार आएंगे। और मैं एक, एक, एक ही बात बोलूंगा इस चीज के लिए, एक ही बात बोलूंगा, बिहेव लाइक ए मशीन। तुम्हारे अंदर इमोशंस नहीं होना चाहिए। तुमने जहां इमोशन पाले कि तुम पीछे हुए, no emotions, no string attach की कहीं कुछ चीज सोचना ही नहीं है हमको कि कहीं किसी, कहीं किसी चीज से कि इससे ये तार जुड़ा है, उससे वो तार जुड़ा है, नहीं। हमारे सामने लक्ष्य की ये चैप्टर है बायोलॉजी के, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, नाइंटी कितने, नाइंटी और तीस, साठ और साठ, इधर, अ, नाइंटी सिक्स चैप्टर जो है हमारे पास, बाईस और सोलह, हाँ, ठीक है, नाइंटी एट चैप्टर है, मान लो चलो सौ बोल देता हूं मैं, सौ चैप्टर है हमारे पास में, इनको फोड़ देना है, इनको पढ़ लेना है, क्वेश्चन लगाने, खूब क्वेश्चन लगाने, खूब क्वेश्चन लगाने। किसको ज्वाइन कर लें, आपको ज्वाइन कर लें, उसको ज्वाइन कर लें, वो डांस करके बोल रहा था कि मेरे यहां जाओ, तो वो उधर डम-, डमरू बैग बोल रहा था कि मेरे, मैं नेवला और सांप का नाच दिखाऊंगा, मेरे पास सिलेक्शन होता है।
तुम्हारा सिलेक्शन सिर्फ तुम्हारे कारण होगा, तुम अपने पास ही रहो, ठीक है। यहां ना आओ, नहीं आना मत आओ, लेकिन बेटा पढ़ो। तुम खुद से किताब पढ़ोगे तो भी एग्जाम निकाल लोगे। बाकी तो सब लोग है ना सपोर्ट के लिए, सब है, सिस्टम पूरा बना हुआ है, तुमको पढ़ना पड़ेगा बेटा। क्योंकि मैं सच बोलूं, मैं आज यदि कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में तुम्हारी जगह पे बैठा होता ना, तो मुझे यही सोचना पड़ता कि भैया रैंक एक पे ही काम करना पड़ेगा। सेवन ट्वेंटी, यानी एक भी क्वेश्चन मुझसे कहीं भी गलत हो रहा है तो मैं उसके लिए कोई तर्क नहीं दूंगा, मैं टीचर से बहस नहीं करूंगा, मैं उसको गलत सलत लॉजिक लगा के सिद्ध करने की कोशिश नहीं करूंगा, क्योंकि हमें मालूम है कि एनटीए कौन है, है ना, नाम तो सुना होगा, एनटीए यही बोलता है, हाँ हम तो एनटीए, हमारा नाम तो सुना ही होगा, हम कुछ भी कर सकते हैं, कभी भी कुछ भी कर सकते हैं हम। तो कहने का मतलब यह है कि हमको अपने आप को एक रिगरस ट्रेनिंग में डालना पड़ेगा। अब मैं आपसे कुछ सजेशन लेना चाहता हूं। पहला सजेशन यह है कि आप।